खमा गणिसा welcome back to my channel. I hope you all doing well. So title देख के आप लोगों को पता चल गया होगा कि आज मैं लेके आई हूँ शोल का ट्यूटोरियल, सॉरी स्टोल का ट्यूटोरियल, जो कि मैंने आपको कहा था कि मैं अपने सेकंड चैनल पे शेयर करूँगी। और उस बात को एक महीने से भी ज़्यादा हो चुका है जब मैंने स्वेटर एंड स्टोल शोल का कलेक्शन अपना शेयर किया था, उस टाइम मैंने कहा था। बट हुआ क्या कि मेरा जो सेकंड चैनल है ऑलराउंडर रचना के नाम से, उस पर मैं काफ़ी टाइम से एक्टिव भी नहीं हूँ। मुझे काफ़ी सारे उस पर कमेंट्स आते हैं कि मैं कोई नई डिज़ाइन लेके आऊँ, और मैंने जैसे कि स्टोल के लिए बोला था तो वो भी मैं शेयर करूँ, बट मैं क्यों नहीं उस पर एक्टिव हो पा रही। एक्चुअली दो या ढाई महीने पहले ना उस पर एक स्ट्राइक आ गई थी मेरी किसी वीडियो पे, और मुझे नहीं पता था कि स्ट्राइक भी आ सकती है। मैंने ऐसा कुछ यूज़ किया था, किसी की क्लिप ऐसे यूज़ की थी, बट मुझे लगा था कि कॉपीराइट इशू आएगा, बट नहीं, स्ट्राइक आया था। तो वो वाली प्रॉब्लम वैसे सॉल्व हो गई थी। ऐसा कोई बहुत बड़ा इशू नहीं था, बट स्ट्राइक का ना एक होता है कि मुझे भी ऐसी थोड़ी टेंशन हुई कि ऐसे कैसे स्ट्राइक आ गई, कॉपीराइट तो आ सकता था ना, वो कॉपीराइट दे देते, स्ट्राइक क्यों दी। फिर भी ठीक है, वो वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो गई थी। फिर उसके बाद में जो मेरा एडसेंस अकाउंट जैसे मैंने बनाया था उसमें भी कुछ दिक्कत आ रही है, क्योंकि उसमें मेरी अभी तक फर्स्ट पेमेंट नहीं आई, तो उसमें भी कुछ दिक्कत है, तो मुझे अभी कुछ समझ नहीं आ रहा और ना ही इतना टाइम है कि मैं इतनी सारी जो प्रॉब्लम है ना वो सॉल्व कर पा। तो उसके लिए मैं अभी ट्राई कर रही हूँ कि जो भी जो प्रॉब्लम्स आ रही है ना वो जल्दी से सॉल्व आउट हो जाए और मैं अपने सेकंड चैनल पे भी एक्टिव हो जाऊँ। तो जब तक सारी प्रॉब्लम वो सॉल्व ना हो जाए तब तक मैं इसी चैनल पे एक्टिव हूँ, और सब जब सही हो जाएगा ना तो मैं उस पर भी एक्टिव हो जाऊँगी। तो आपके लिए नई नई डिज़ाइन और कुछ भी लेके आऊँगी उस चैनल पर। बट अभी मैं जो भी आपके कॉमेंट्स है, जो भी आपके डाउट है, जो भी आपकी रिक्वेस्ट है, तो मैं अभी इस चैनल पे ही वो रिक्वेस्ट आपकी पूरी करूँगी। कोशिश करूँगी कि जो जैसे मैंने कुछ डिज़ाइनिंग उस पर शेयर की है, वर्क ऐसा बताया है मेरे सेकंड चैनल पे ड्रेसेस का, तो मैं ट्राई करूँगी कि यहाँ भी आपको कुछ ऐसा दिखा सकूँ, सिखा सकूँ। काफ़ी सारी ऐसी वीडियोस भी बना रखी है, बट दो महीने से मैंने उस पर अपलोड नहीं की, इसी डर की वजह से कि कल को कोई और कोई दिक्कत ना हो जाए कि मैं मेहनत करके उससे वीडियोस बनाऊँ एंड लास्ट में मुझे कहीं वो चैनल बंद ही ना करना पड़े। इसीलिए भी मैंने थोड़ा सा गैप दिया है ताकि जल्दी से सारी जो उसमें दिक्कत आ रही है ना वो सॉल्व हो जाए, फिर उसके बाद में मैं उसको भी कंटिन्यू करूँगी। तो फ़िलहाल आपकी जो भी रिक्वेस्ट है मैं इसी पे पूरी करूँगी, और धीरे-धीरे आने वाले व्लॉग्स के अंदर मैं कोशिश करूँगी कि आपको कुछ नई डिज़ाइनिंग भी दिखा सकूँ एंड जैसे मेरे वाला चैनल चल रहा है उसको भी मैं कंटिन्यू करती रहूँ। तो चलिए आज का वीडियो देखते हैं, और आज मैं आपको स्टोल का ट्यूटोरियल बताऊँगी कि मैंने अपना वेलवेट वाला स्टोल किस तरह से बनाया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो स्टोल बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए है फैब्रिक। तो ये मेरे पास है वेलवेट का फैब्रिक जो कि रेड कलर में है। कलर बहुत ही प्यारा है, कलर चॉइस आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। और ये दो मीटर है, सबकी प्राइस भी मैं बताती रहूँगी। तो जो ये मुझे फैब्रिक मिला था ये मुझे डेढ़ सौ रुपये मीटर मिला था। तो ये मैंने दो मीटर लिया है, तो तीन सौ रुपये का ये फैब्रिक है। फैब्रिक के बाद में अब मैंने लिया है सीखिया, जो कि आपको बीस या तीस रुपये का पैकेट मिल जाएगा। तो ये मेरे पास में पड़ा था। उसके बाद में मैंने सेम उसी कलर का गोटा लिया है, ये भी मेरे पास में था। और ये सब मैंने पानी कलर में लिए क्योंकि जो जरी का जो कलर होता है ना वो पानी कलर ही होता है। और ताकि मेरी हर ड्रेस के साथ में जाए ये स्टोल, तो इसीलिए मैं पानी कलर का ही गोटा और सीखे वगैरह यूज़ करने वाली हूँ। और यहाँ पे मैंने लिए स्टोन, जो कि दस रुपये का पैकेट मिल जाएगा, ये भी मेरे पास में था। सारा सामान मेरे पास में पड़ा था, सिर्फ मैं ये फैब्रिक लेके आई हूँ। और उसके बाद में मैं ये गोटा पत्ती की पत्तियाँ, ये भी इजीली मिल जाएगी और बीस या तीस रुपये का पैकेट मिलता है, मेरे पास में था ये पहले से ही। और इसके अंदर अलग अलग साइज़ और पैटर्न में आता है, तो मेरे पास में दो तीन तरह के पैटर्न पड़े थे, तो अभी मैं ये वाला यूज़ करने वाली हूँ। उसके बाद में हमें चाहिए ये फैब्रिक ग्लू, जिससे कि मैं गोटा पत्ती स्टोन वगैरह चिपकाने वाली हूँ। और लास्ट में है ये लेस, तो ये मैं लेके आई थी, मैंने शेयर किया था आपके साथ में। तो ये मैं स्टोल में लगाने वाली हूँ। आप चाहो तो इसकी जगह जो किरण आती है, जो हम प्योर के ओढ़नों पे लगाते हैं, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। मैं किरण का यूज़ ना करके ये वाली यूज़ करने वाली हूँ लेस, क्योंकि ये काफ़ी सॉफ्ट रहती है। और ये मुझे मिली थी बीस रुपये मीटर, तो ये मैं लेके आई हूँ ढाई मीटर। तो चलिए अब देखते हैं कि हमें स्टोल किस तरह से बनाना है। आप चाहो तो कोई भी चौड़ी लेस या चौड़ा गोटा जो आता है ना, वो भी यूज़ कर सकते हो, ये आपकी चॉइस है। मैं सिर्फ अपनी डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ आपके साथ में। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से हमें बनाना है। तो जो वेलवेट की चौड़ाई है वो है फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन आई थिंक ज़्यादा है, क्योंकि मुझे ये स्टोल टाइप में चाहिए, शोल नहीं बना रही मैं। तो इसकी जो चौड़ाई है ना, वो मैं सोच रही हूँ कि थर्टी सिक्स या थर्टी फाइव ही रखूँगी, फोर्टी सेवन बहुत ज़्यादा चौड़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं जो चौड़ाई है वो थर्टी एट इंच रख रही हूँ, ताकि अगर मुझे एक साइड से फोल्ड थोड़ा सा करना पड़े तो मेरी थर्टी सेवन या थर्टी सिक्स तक रह जाए। तो बस अभी मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। तो अब मैं ये गोटा, जैसे हम ओढ़ने के अंदर गोटा लगाते हैं ना, सेम उसी तरह से मैं गोटा लगाऊंगी और ये मैं हाथ से लगाऊंगी। अगर आप चाहो तो मशीन से भी लगा सकते हो, बट मशीन से इतनी सफाई नहीं आती है, तो इसीलिए ये वाला गोटा मैंने हाथ से लगाया है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप हाथ से लगाना चाहते हो या मशीन से लगाना चाहते हो। तो बस सेम इसी प्रोसेस से मैं गोटा लगा लूँगी। आप देख सकते हो वीडियो के अंदर, जैसे हम ओढ़ने पे लगाते हैं ना गोटा, बस मैं इसी तरह से इस पे गोटा लगा लूँगी चारों साइड पे।
तो इस तरह से मैंने पूरे स्टोल पे हाथ से गोटा लगा लिया है, जैसे कि हम ओढ़ने पे लगाते हैं। तो सब जगह मैंने इस तरह से गोटा लगा लिया। अब मुझे ये वाली लेस लगानी है, जो ऐसे किरण टाइप की जो लेस है ना, वो मैं स्टोल के दोनों साइड में लगाऊँगी। जो चौड़ाई हमने कट की थी तो इस जगह पे ये वाली मैं लेस लगा लूँगी। और ये भी मैं जैसे मैंने गोटा हाथ से लगाया था ना, उसी तरह से मैं ये वाली लेस लगा लूँगी। है जैसे हमने गोटा लगाया था, उस सेम जैसे हम किरण लगाते हैं ना ओढ़ने पे, उसी तरह से मैंने ये लगाई है। तो ये मैंने स्टोल के दोनों साइड पे लगा दी। अब लेस के बाद में अब हमें लगानी है ये सीखिया। तो सीखिए की मैं ना दो दो पट्टी लगाऊँगी, तो मैं आपको बता दूँगी बाद में जब मैं लगाऊँगी, मशीन से लगाऊँगी ये मैं। तो सीखिए की दो दो पट्टियाँ मैं पूरे स्टोल के साइड साइड में लगा लूँगी। उसके बाद में फिर जो बीच में वर्क करना है ना गोटा पत्ती और स्टोन से, वो ये सीखिया लगाने के बाद में फिर करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये एक पट्टी सीखी की लगा दी है मशीन से, और दूसरी वाली भी मैं इतने ही गैप से लगाऊँगी। तो आप देख सकते हो दोनों में मैंने डिफरेंस जो है ना वो सेम ही रखा है। तो अब इसे भी मैं लगा लेती हूँ। और अब मुझे करना है इस पर वर्क। तो जैसे कि मैंने आपको बताई थी गोटा पत्ती वाली पत्तियाँ, और यहाँ पे ये मैंने लिए हैं स्टोन छोटे वाले, और ये एक फैब्रिक ग्लू। तो अब मुझे बनाने हैं फ्लावर छोटे छोटे। तो पहले मैं ये स्टोन पेस्ट कर दूँगी, उसके पास पास में मैं ये पत्तियाँ पेस्ट करूँगी। तो अब मैं आपको एक फ्लावर बना के दिखा देती हूँ। और वैसे ही सेम फ्लावर मैं ना थोड़ी थोड़ी दूर के अंदर पूरे स्टॉल में बना लूँगी।
और अब ऐसे फ्लावर मैं पूरे स्टोल के अंदर बना लूँगी, सब साइड के अंदर और बीच में भी मैं इस तरह के फ्लावर बना लूँगी। और रेडी होने के बाद में फिर मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊँगी। तो ये है मेरे स्टोल का फाइनल लुक। तो मैंने यहाँ पे ना कहीं कहीं पे फ्लावर बनाए हैं और बीच बीच में मैंने स्टोन लगाए हैं। सिर्फ आप चाहो तो फ्लावर भी लगा सकते हो पूरे स्टोल में, बट मैं बहुत ज़्यादा हैवी नहीं करना चाहती थी, सो मैंने इस तरह से ये रेडी किया और बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था। हर ड्रेस के साथ में जाएगा ये वाला शॉल। तो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना। अगर आप भी इस तरह का कुछ ट्राई करते हो तो मुझे कमेंट करके बताना कि आपका कैसा बना। तो इस तरह से आप, आप सिर्फ सीखिया भी लगा के स्टोल बना सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आप फ्लावर बनाओ। सो ये है फाइनल लुक। और ये वाला वीडियो अगर थोड़ा भी आपको हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो तो इसको एक लाइक ज़रूर कर देना।